अभी गर्मी का मौसम है, तो आज हम एक कूल रेसिपी देखेंगे, तो आज की रेसिपी है बादाम का दूद, इसे बनाने के लिए हमें चाहिए आधा लिटर दूद, फुल क्रिम दूद यूज किया है, थोड़ा सा केसर, बीगोई हुए बादाम, 25 बादाम हमने यहां लिय तीन इलाइची और 4-5 टेबल स्पून चीनी, क्रश किये हुए पाजू और बादाम, तो सबसे पहले हम दूद बॉइल करने के लिए रख देते हैं, हमें मीडियम आच पर रखना है, तब तक हम, हमने जो इलाइची ली थी, इसका हमें पाउडर बनाना है, तो हम यह आएच्छ lid, तरुद चीनी, दालेंजे दो पाउडर अच्छा बनचाता है, इसका पाउडर बनके हमारा तयार है, तो अब हम जो बादाम लिये थे, लिए पैस बनाएंगे, तो इसी जार में हम बादाम लेंगे, और इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, आएब दूद का भी इस्तमाल कर सकते हैं और जो केसर लिये थे वो भी हम इसी में डालेंगे अब हम इसका स्मूथ पेस बनाएंगे इस प्रकार से पेस बनके हमारा तयार है एक दम स्मूथ पेस बनाएं हमारा अब हम इसे दूद में मिलाते हैं तो देखते हैं दूद हमारा बॉइल हो रहा है अब हम इसमें पेस्ज़ डालेंगे और इस से अच्छी तरह मिक्स करेंगे अग हैं आजा कर है कि ईलाइची का पाउडर डालेंगे इसमें मिक्स करेंगे अब चीनी डालेंगे हमें इसे हिलाते रहना है क्रश किये हुए बादाम और काजू भी डालेंगे इसमें अब इसे हमें थोड़ा सा दूप ठीक होने तक हमें इसे वाइल करना है बीच बीच में हमें इसे हिलाते रहना है दूप हमारा धीमी आजपर बॉइल हो रहा है इस तरह से दूप हमारा थीक बन गया है अब हम ग्यास बन करते हैं और इसे सर्विंग ग्लास में निकाल लेते हैं इस प्रकार से दूद हमारा तयार है इसे हम काजो और बादाम से गार्णिश करते हैं तो ये बादाम का दूद आप जरूर बना के देखिए ये गर्मा गरम भी अच्छा लगता है और थंडा करने पर बहुत ही अच्छा लगता है तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए और मेरे चानल को सब्सक्राइब